जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी का स्वागत है Success World MCQ चैनल पर। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में Bihar Police Constable एग्जाम के लिए लूसेंट बुक से प्रैक्टिस सेट छः को कवर करने वाले हैं। तो आप सभी जल्दी जल्दी से लाइव में जुड़ जाइए। सभी को गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। तो चलिए आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज के सेशन का पहला प्रश्न है, अरावली पहाड़ी की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? आप लोगों को आंसर करने के लिए लाइव चैट का ऑप्शन दिया गया है। अगर किसी भी प्रश्न का आंसर पता है तो आप लोग लाइव चैट में अपना अपना आंसर जरूर करेंगे। तो देखिए, अरावली पहाड़ी की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? जो ये बच्चे बी को दिए हैं, बिल्कुल सही जवाब है गुरु शिखर अरावली पहाड़ी की सबसे ऊंची चोटी है। और अरावली पहाड़ी जो है यह भारत की सबसे प्राचीन पर्वत श्रृंखला है, आपको ये भी ध्यान रखना है। एक प्रश्न और पूछा जाता है कि नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है? तो दोदा बेट्टा, याद रखना है, दोदा बेट्टा ये नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी है। दूसरा प्रश्न देखिए, जब लंदन में पहली गोलमेज सम्मेलन बुलाई गई थी उस समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन था? चलिए आंसर करते जाएंगे, बिल्कुल टॉप लेवल के प्रश्न है और आपको डेली लूसेंट बुक से प्रैक्टिस करते रहना है। तो देखिए, आप लोग जानते होंगे कि तीन गोलमेज सम्मेलन हुए थे। पहला गोलमेज सम्मेलन 1930 ईस्वी में हुआ था, दूसरा 1931 में और तीसरा 1932 में हुआ था। और तीनों गोलमेज सम्मेलन में किसने हिस्सा लिया था? तो डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने। और दूसरा गोलमेज सम्मेलन जो कि 1931 में हुआ था, इसमें महात्मा गांधी ने हिस्सा लिया था। और देखिए, जब लंदन में पहली गोलमेज सम्मेलन बुलाई गई थी उस समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन था? तो रैमसे मैकडोनाल्ड था। और जब पहली गोलमेज सम्मेलन हो रहा था उस समय भारत का वायसराय कौन था, ये भी पूछा जाता है। तो लॉर्ड इरविन उस समय भारत का वायसराय था। इतने सारे फैक्ट आपको ध्यान रखना है। धन विधेयक कहाँ पर किया जाता है? चलिए आंसर करते जाएंगे और प्रत्येक स्टूडेंट को आंसर देना है। तो देखिए, धन विधेयक कहाँ पर किया जाता है? तो लोकसभा में पेश किया जाता है। बी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। लोकसभा ये निम्न सदन है और इसके सदस्यों का कार्यकाल पाँच वर्षों का होता है। और लोकसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम उम्र सीमा 25 वर्ष है। और लोकसभा के बारे में जो बताया गया है संविधान के आर्टिकल इक्यासी में बताया गया है। वही बात करें राज्यसभा, तो ये उच्च सदन है और इसके सदस्यों का कार्यकाल छः वर्षों का होता है और इसके सदस्य बनने के लिए न्यूनतम उम्र सीमा 30 वर्ष है और इसके बारे में संविधान के आर्टिकल 80 में बताया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लिटिल कॉर्पोरल के रूप में किसे जाना जाता है? और देखिए, अगर आप लोगों को किसी भी प्रश्न में थोड़ा भी डाउट होता है तो आप तुरंत कमेंट करके पूछ सकते हैं, आपको हंड्रेड परसेंट रिप्लाई मिलेगा। तो लिटिल कॉर्पोरल के रूप में किसे जाना जाता है? इस प्रश्न का सही जवाब है नेपोलियन बोनापार्ट को। कार्ल मार्क्स को ध्यान रखना है, इनकी दो प्रसिद्ध पुस्तक है जो कि अक्सर बिहार पुलिस के एग्जाम में पूछे जाते हैं। एक है दास कैपिटल और दूसरा है कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो। पूरा नाम नहीं लिखे हैं, दास कैपिटल और दूसरा बुक है कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो। ये दो प्रसिद्ध पुस्तक कार्ल मार्क्स की है, ध्यान रखना है। लोकसभा भंग करने का अधिकार किसे प्राप्त है? बहुत ही शानदार प्रश्न है। और देखिए, अगर आप लोगों को सेशन थोड़ा भी पसंद आता है तो सभी लोग सेशन को लाइक करें और सेशन को शेयर करें। तो देखिए, लोकसभा भंग करने का अधिकार जो है ये राष्ट्रपति को प्राप्त है। फर्स्ट ऑप्शन जो भी बच्चे दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है। राष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम उम्र सीमा पैंतीस वर्ष है और राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाता है? तो भारत का मुख्य न्यायाधीश भारत के राष्ट्रपति को शपथ दिलाते हैं। वुलर झील कहाँ स्थित है? चलिए आंसर बताएंगे। तो देखिए, वुलर झील जो है ये जम्मू कश्मीर में स्थित है। डी ऑप्शन सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आर्सेनिक के प्रदूषण से कौन सा रोग होता है? फटाफट से आप सभी आंसर करते जाएंगे। तो देखिए, आर्सेनिक के प्रदूषण से ब्लैक फुट नामक रोग होता है। फर्स्ट ऑप्शन सही जवाब है। सूबा किसकी राजधानी है? चलिए आंसर करते जाएंगे। तो देखिए, प्रश्न आठ के लिए जो भी बच्चे राइट आंसर ऑप्शन फिजी को दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है। फिजी जो है ये सूबा की राजधानी है। इटली की राजधानी रोम है, फ्रांस की राजधानी पेरिस है, नॉर्वे की राजधानी ओस्लो है। इन सभी को ध्यान रखना है। लिटमस किससे प्राप्त होता है? चलिए, तो देखिए लिटमस जो है ये किससे प्राप्त होता है? तो ये लाइकेन से प्राप्त होता है। फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। दो प्रश्न और ध्यान रखना है। पूछा जाता है कि कवक के अध्ययन को क्या बोला जाता है? तो माइकोलॉजी में कवक का अध्ययन किया जाता है और एक होता है फाइकोलॉजी। दोनों को ध्यान रखना है। फाइकोलॉजी में शैवाल का अध्ययन और माइकोलॉजी में कवक का अध्ययन किया जाता है। सबसे चमकीला ग्रह कौन है? सोच समझकर आंसर करना है।
चलिए तो देखिए सौरमंडल का सबसे चमकीला और सबसे गर्म ग्रह जो है ये शुक्र ग्रह है। सी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। और बुध ग्रह जो है ये सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह है। सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह पूछे तो बृहस्पति सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है। मंगल ग्रह को लाल ग्रह कहा जाता है। ल्यूमेन किसका मात्रक है? फटाफट से आंसर करते जाएंगे। ल्यूमेन किसका मात्रक है? तो प्रश्न ग्यारह के लिए जो भी बच्चे ज्योति फ्लक्स को दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है। ल्यूमेन जो है ज्योति फ्लक्स का मात्रक है। बारह नंबर है, बिस्मिल्लाह खां का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? चलिए आंसर करते जाएंगे। और ये प्रश्न आपके बिहार पुलिस के एग्जाम में एक बार पूछा जा चुका है। तो प्रश्न बारह के लिए जो भी बच्चे ऑप्शन सी को दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है। शहनाई जो है ये बिस्मिल्लाह खां से संबंधित वाद्य यंत्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पोलियो किसके कारण होता है? सोच समझ कर आंसर करना है। तो देखिए पोलियो जो है ये विषाणु के कारण होता है। एक पूछा जाता है कि टाइफाइड किस जीवाणु के कारण होता है, तो साल्मोनेला टाइफी नामक एक जीवाणु है, उसी के कारण टाइफाइड होता है। मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? चलिए आंसर बताएंगे। तो देखिए मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी जो है ये स्टेप्स नाम की हड्डी है। बी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। फीमर ये मानव शरीर की सबसे लंबी हड्डी है जो जांघ में मिलता है, ध्यान रखना है। और मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि पूछे तो यकृत ग्रंथि मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है। सबसे छोटी ग्रंथि पीनियल ग्रंथि है। इन सभी को ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दक्षिण कोरिया को उत्तर कोरिया से कौन सी रेखा अलग करती है? चलिए तो देखिए दक्षिण कोरिया को उत्तर कोरिया से कौन सी रेखा अलग करती है? तो अड़तीसवीं समानांतर रेखा अलग करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मोपला विद्रोह किस वर्ष हुआ था? फटाफट से आंसर करते जाएंगे। तो देखिए मोपला विद्रोह जो हुआ था ये उन्नीस सौ इक्कीस में हुआ था और कहाँ पर हुआ था? तो केरल के मालाबार क्षेत्र में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्यसभा का अध्यक्ष कौन होता है? चलिए बहुत ही आसान प्रश्न है। राज्यसभा का जो अध्यक्ष है ये उपराष्ट्रपति होता है और वर्तमान समय में भारत के उपराष्ट्रपति कौन है? तो श्री जगदीप धनखड़ है। और राष्ट्रपति कौन है आप सभी जानते हैं, द्रौपदी मुर्मू है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रैम का पूर्ण रूप क्या है?
सोच समझकर आंसर करना है। रैम का पूर्ण रूप क्या है? तो देखिए रैम का फुल फॉर्म होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शुद्ध जल का पीएच मान कितना होता है? चलिए फटाफट से आंसर करते जाएंगे। शुद्ध जल का पीएच मान कितना होता है? तो सात होता है। और पीएच स्केल का खोज किसने किया था? इसका आंसर आप लोग थोड़ा सा कमेंट करके बताएंगे। देखते हैं कितने बच्चे आंसर करते हैं। पीएच स्केल का खोज किसने किया था? विद्युत बल्ब में कौन सी गैस का उपयोग किया जाता है? चलिए तो देखिए आपका टाइम समाप्त हो चुका है। विद्युत बल्ब में नाइट्रोजन गैस का उपयोग किया जाता है। बी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। और विद्युत बल्ब का जो फिलामेंट बना होता है वो टंगस्टन का बना होता है। नई दुनिया का महाद्वीप किसे कहा जाता है? चलिए आंसर करते जाएंगे। तो देखिए नई दुनिया का महाद्वीप किसे कहा जाता है? तो उत्तरी अमेरिका को नई दुनिया का महाद्वीप कहा जाता है। श्रीलंका को भारत से कौन अलग करता है? फटाफट से आंसर करते जाएंगे। और जिसने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है फटाफट से सेशन को भी लाइक करें। तो श्रीलंका को भारत से कौन अलग करता है? बहुत ही आसान प्रश्न है, आप सभी ने बिल्कुल सही जवाब दिया है। पाक जल डमरू मध्य जो है ये श्रीलंका को भारत से अलग करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंधु नदी का उद्गम स्थान है। चलिए आंसर करते जाएंगे, किस झील से है? तो देखिए प्रश्न तेईस के लिए जो भी बच्चे मानसरोवर झील को दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है। सिंधु नदी का उद्गम स्थान जो है ये मानसरोवर झील से है। सबसे अधिक कहवा, यहाँ पे कहवा होगा, टाइपिंग एरर है। सबसे अधिक कहवा भारत के किस राज्य में होता है? फटाफट से आंसर करते जाएंगे। तो देखिए सबसे अधिक कहवा जो है ये भारत के कर्नाटक राज्य में होता है और सबसे अधिक कॉफ़ी भी कर्नाटक में ही होता है। बी ऑप्शन सही जवाब है। केरल को गरम मसालों का राज्य कहा जाता है। कोयला किस प्रकार का चट्टान है? चलिए आंसर करते जाएंगे, यानी कि कोयला जो है ये किस प्रकार के चट्टान में पाया जाता है? तो आप सभी जानते हैं ये अवसादी में पाया जाता है। फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। कोयला के चार प्रकार होते हैं, जिसमें से सबसे उच्चतम प्रकार का जो कोयला है वो एंथ्रासाइट है और सबसे लो क्वालिटी का कोयला जो है वो पीट कोयला है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अरब सागर में गिरने वाली सबसे लंबी नदी कौन सी है?
फटाफट से आंसर करते जाएंगे। अरब सागर में गिरने वाली सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो ये नर्मदा नदी है। डी ऑप्शन जो भी बच्चे दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है। गोदावरी नदी ये दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पूर्व का स्कॉटलैंड कौन कहलाता है? और फ्रेंड्स आप लोग सेशन के एंड में अपना अपना स्कोर बिल्कुल ईमानदारी पूर्वक देंगे कि आप लोगों ने आज के सेशन में कितना स्कोर किया है। तो देखिए पूर्व का स्कॉटलैंड कौन कहलाता है? तो मेघालय। नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे अधिक राष्ट्रीय उद्यान वाला राज्य कौन सा है? फटाफट से आंसर करते जाएंगे। सबसे अधिक राष्ट्रीय उद्यान वाला राज्य कौन सा है? तो बिल्कुल सही जवाब है ये है मध्य प्रदेश। सी ऑप्शन सही जवाब है। मध्य प्रदेश को टाइगर स्टेट के नाम से भी जाना जाता है। और सबसे अधिक सोयाबीन पूछे कि कहाँ उपजाया जाता है तो मध्य प्रदेश में ही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश में एक भी ज्वालामुखी नहीं है? चलिए आंसर बताएंगे किस देश में एक भी ज्वालामुखी नहीं है? तो इसका सही जवाब है ऑस्ट्रेलिया। डी ऑप्शन सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व भर में अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? चलिए आंसर करते जाएंगे। तो देखिए विश्व भर में अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस जो है 8 मार्च को मनाया जाता है। और ये भी प्रश्न आपके बिहार पुलिस एग्जाम में पूछा गया है, ध्यान रखना है। 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। 16 सितंबर को विश्व ओजोन दिवस मनाया जाता है। फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसने की थी? चलिए प्रश्न नंबर 31 के लिए आप सभी आंसर करेंगे। फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसने की थी? तो फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना उन्नीस सौ उनचालीस ईस्वी में सुभाष चंद्र बोस ने की थी। फर्स्ट ऑप्शन जो भी बच्चे दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जातक किसका पवित्र ग्रंथ है? चलिए तो देखिए जातक जो है ये बौद्ध धर्म का सबसे पवित्र ग्रंथ है। बी ऑप्शन जो भी बच्चे दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखना है, स्टेनलेस स्टील किसका मिश्र धातु है? चलिए तो देखिए स्टेनलेस स्टील जो होता है ये लोहा, क्रोमियम, निकल और कार्बन का मिश्र धातु होता है। यहाँ पे लिख देते हैं लोहा, क्रोमियम। आप लोग भी नोट डाउन कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है। लोहा, क्रोमियम, निकल और ये कार्बन का मिश्र धातु होता है, इसको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, शिवाजी के राज्य की राजधानी का नाम क्या था? चलिए आंसर करते जाएंगे। शिवाजी के राज्य की राजधानी का नाम क्या था? तो देखिए इसका सही जवाब हो जाएगा रायगढ़। सी ऑप्शन जो भी बच्चे दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है। और देखिए तैंतीस नंबर में इसका आंसर क्या होगा? तो हमने क्या बताया, लोहा, क्रोमियम, निकल और कार्बन देखिए एक भी ऑप्शन में नहीं है। डी में स्टील और क्रोमियम है। तो देखिए इसका ऑप्शन जो है थोड़ा सा टाइपिंग एरर है। चलिए आगे देखते हैं पैंतीस नंबर में भारत का सर्वोच्च सैनिक सम्मान कौन सा है? चलिए आंसर करते जाएंगे। भारत का सर्वोच्च सैनिक सम्मान कौन सा है? तो ये परमवीर चक्र है। बी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब है। तो फ्रेंड्स आज के सेशन में हम लोगों ने लूसेंट बुक से 35 मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को कवर किया। इसी के साथ आज का प्रैक्टिस सेट यहीं पर समाप्त होता है। तो आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद।